Hello, Good Morning Students. Today we will learn about using capital letters. It means बड़े अक्षरों का परियोग. You have learned how to write the capital letters and the small letter. आपने सिखा है कि capital letter or small letter को कैसे लिखते हैं. Let us understand where we use capital letter. तो आज हम सिखेंगे कि capital letter का use है, वो कहां होता है और कैसे होता है. The first letter of a person's name is a capital letter. यनि कि किसी व्यक्ति का जो name होता है, उसका first letter क्या होगा? Capital. जैसे मयंक का first letter क्या है? M. ये क्या है? Capital. रिच्चा का R क्या है? Capital. इमरान का I क्या होगा? Capital. जोसफ का J क्या होगा? Capital. हर्जित का first letter H क्या होगा? Capital. सोफिया का first letter S क्या होगा? Capital. प्रिएंग्टा का P, Capital. मुम्ताज का M, Capital Letter. तो हम किसी व्यक्ति का जब नाम लिखते हैं, तो उसका first letter क्या होता है? Capital. आगे, the first letter of a surname is a capital letter. अब जैसे किसी का surname लिखते हैं, तो वो भी किस में होगा? Capital Letter में. अब जैसे यहाँ पे लिखा है कपूर, कपूर का first letter K क्या है? Capital Letter. गुप्ता का G, Capital. खान का K, Capital. सिंग का S क्या होगा? Capital. मेहता का M, Capital. सोलमोन का S, Capital. चोपरा का C, Capital. अनसारी का A, Capital. So, the name of a person is written. अब किसी विव्यक्ति का name के साथ सरनेम लिखते हैं, तो हम कैसे लिखेंगे उसको? जैसे मयंग गुप्ता. यह name होगा और यह सरनेम. इनका first letter क्या होगा? Capital. इमरान खान का I, Capital. और K, Capital. जोशेफ सोलमन का J, Capital. S, Capital. अब किसी भी प्लेस यानि की स्थानों के नेम लिखते हैं, तो उसका भी फर्स्ट लेटर क्या होगा? Capital. जैसे देली, देली का D, Capital. मुझफर नगर का M, Capital. चर्च रोड का C, Capital. रोड, Capital. मोडन स्कूल का M, Capital. और S, Capital. प्लाजा सिनेमा का P, Capital. और शी भी, Capital. रोग गार्डन का R, Capital. G, Garden. हम किसी भी स्थान का नेम लिखते हैं, तो वो क्या होगा? Capital. नेम और फेस्टिवल एंड होलिडेज बिगिन वीदा, Capital. अब फेस्टिवल या होलिडेज तेहारों और छुटियों के जो नेम होते हैं, उनका फर्स्ट लेटर क्या होगा? Capital. जैसे दिवाली, दिवाली का D, Capital. इद का I, Capital. बेसाखी का B, Capital. क्रिश्मस का C, Capital. होली का H, Capital. रिपब्लिक डे का R, Capital. और डे का D, Capital. इंडिपेंडेज दे का I, Capital. एंडे का D, Capital. नेम्स ओफ डेज ओफ दा वीक, विगिन विद ए कैपिटल लेटर. अब जो डेज नेम है, जैसे संडे मंडे है, उनका भी फर्स्ट लेटर क्या होगा? Capital. जैसे संडे का S, Capital. मंडे का M, Capital. तूजडे का T, Capital. वेनेस दे का W, Capital. तूजडे का T, Capital. फ्राइडे का F, Capital. सैटर्डे का S, Capital. नेक्स्ट है, नेम्स ओफ मंडे ओफ दा येर, विगिन विद ए कैपिटल लेटर. अब जैसे डेज नेम में हमने फर्स्ट लेटर, Capital लिखाता हो और यहाँ पे भी क्या होगा? मंस नेम है, उसका फर्स्ट लेटर भी क्या होगा? Capital. जैसे जैनवरी का J, Capital. फरवरी का F, Capital. मार्च का M, Capital. अप्रेल का A, Capital. माई का N, Capital. जून का J, Capital. जूलाई का J, Capital. अगस्त का A, Capital. सेप्टेमबर का S, Capital. अक्टोबर का O, Capital. नॉम्बर का N, Capital. और दिसम्बर का D, Capital. तो यह था हमारा चैप्टर सूडेंट्स. अब हम करते हैं, एक्सरसाइज. यूज कैपिटल लेटर वेर नेसेसरी. यहाँ पे जो यह क्योस्टन दी हुए हैं, तो उनमें क्या करना है, जहाँ पे जरूरत हो, मतलब नेसेसरी यह निकिया आफ्शक हो, वहाँ पे आपको क्या करना है, Capital लेटर लिखना है. अब जैसे यहाँ पे पुछा है, Write Your Name. तो हम अपना यहाँ पे नेव लिखेंगे, तो हमें पता होना चीए कि हम नेम लिखेंगे, तो हमारा नेम का फरस्ट लेटर क्या होगा, Capital तो हम इस परकार से लिखेंगे, और कोई भी संटेंस लिखते हैं, उसका फरस्ट लेटर भी क्या होगा, capital अब जैसे name का पुछ है तो जैसे name क्या है हमारा जैसे कोई भी मान लेते हैं राधा तो राधा कार first letter क्या होगा capital second है write your father's name अब अपने father या पापा का name लिखेंगे तो पहले क्या लगेगा mister father के name लिखेंगे जैसे वी नोड वी आई एन ओ डिव नेम का first letter क्या होगा वी capital अब surname लिखेंगे तो surname भी क्या होगा capital शर्मा कैस capital next है write your mother's name अब जैसे mother's name लिखेंगे तो उसमें भी क्या होगा mother's के name से पहले क्या लिखेंगे missis अब mother's का name लिखेंगे तो उसका first letter क्या होगा capital जैसे k कामता आगे कुछ विश्रमा सर नेम लिखेंगे तो उसका भी first letter क्या होगा capital next है write the name of your teacher अब अपनी teacher का name लिखेंगे तो उसका भी first letter name किसी का भी लिखेंगे उसका फर्स्ट लेटर क्या होगा capital अब जैसे टीचर के नेम से पहले अगर वो एंड मैरीड देख मिस इसका फर्स्ट लेटर क्या होगा capital नेक्स है write the name of your friend अब किसे भी अपने फ्रेंड का नाम लिखते हैं तो उसका भी फर्स्ट लेटर क्या होगा capital जैसे रवी सुरिय या कुछ भी नेम लिखो उसका फर्स्ट लेटर क्या होगा capital write the name of your school अब हम अपने school का name लिखेंगे तो उसका भी क्या होगा first letter capital school कहां स्थान में आ गया जगह तो उसका भी क्या होगा capital letter जैसे होली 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 मिशन माइडबलस आईवन मिशन इंटर नेशनल अल इंटरनेशनल अब होली का है आगे स्कूल लिखेंगे तो उसकूल का भी तो एक क्योस्ट जो था वो गया सैकिंड है भी नेम ओ प्लेसेज बिगिन विद कैपिटल लेटर री राइड दा नेम्स करेक्टली इन दा ब्लेंक स्पेस दा फर्स्ट हैज बिन डन ओल्रेड़ी अब यहां पे कुछ प्लेसेज बगेरे कुछ लिखी हुए है तो उनको यहां पे दुबारा लिखना है कैपिटल लेटर का यूज करते हुए जिससे पहले है नैसनल म्यूजियम तो इसका एम स्मोल है और इसका म्यूजियम का एम भी क्या है स्मोल है, तो हमें क्या करना है, उसको capital letter में दिखेंगे, तो national का N क्या हो गया capital, museum का BM क्या हो गया capital, आगे है सफदर, हस्मी रोड, तो सफदर का S क्या होगा, capital, हस्मी का H, capital, road का R, capital, यह आपको capital letter में यहाँ पे लिखना है, ऐसे ही, पटेल नगर, पटेल का P, capital, नगर का N, capital, तो यह स्पेलिंग यहाँ पे दुबारा लिखनी है, और इनका first letter क्या लिखना है, capital, ऐसे ही, मेरूत, सिटी, मेरूत का N, capital, शिटी का C, capital, और यहाँ पे अगेन लिखना है, आगे, उपहार, सिनेमा, उपहार का U, capital, C, capital, ह अब कोरोबेट का C, capital, नाशनल का N, capital, पारक का P, capital, यह स्पेलिंग हमें यहाँ पे लिखना है, थैंक्यू,